गुलाब की बेहतर ग्रोथ के लिए सर्दियों से पहले आपको सिर्फ तीन खाद अपने गुलाब के पौधे में दे देनी है, तो इससे बहुत ही ज्यादा फूल आएंगे और कलियां भी बढ़ेंगी। साथ ही साथ अगर मिट्टी में कोई फंगस है तो वो भी ठीक हो जाएगा और साथ ही साथ ग्रोथ भी काफी अच्छी होगी। तो ये तीनों कौन सी खाद हैं, इसको किस तरीके से देना है, ये सभी मैं आज आपको वीडियो में बताने वाली हूँ। तो अभी जैसे कि गर्मियां ही चल रही हैं, बरसात का मौसम है और बीच-बीच में धूप भी काफी तेज निकल रही है, तो अभी भी आपको ध्यान रखना है कि रोज को बहुत ज्यादा तेज धूप में नहीं रखना है। प्लांट को समय-समय पे नहलाते रहें। जैसे शाम को अगर आप पानी दे रहे हैं तो उसको थोड़ा सा नहला भी दीजिए। इससे क्या होता है ना, पौधों को एक फ्रेशनेस मिल जाती है। और जहां तक खाद की बात है तो खाद की बात इस समय केमिकल खाद नहीं देनी है रोज के प्लांट में। केमिकल खाद से प्लांट बर्न हो सकता है, उसकी न्यू ग्रोथ भी जल सकती है। तो खाद कौन सी देनी है, अब चलिए उसके बारे में बात करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले तो मिट्टी की गुड़ाई कर लेनी है और गुड़ाई करके जो मिट्टी है उसको स्टेम के नजदीक ले आइए। इसके बाद फिर हम इसमें वर्मी कंपोस्ट डालेंगे। तो मैंने यहाँ पे लगभग दो से तीन मुट्ठी वर्मी कंपोस्ट का इस्तेमाल किया है। दूसरे नंबर पे हम खाद डालेंगे नीम की खली। तो नीम की खली बहुत ही ज्यादा फायदेमंद होती है, मिट्टी को कीड़ों मकोड़ों से दूर रखती है और साथ ही साथ इसमें बहुत सारे माइक्रो न्यूट्रिएंट्स भी पाए जाते हैं। फिर मैंने यहाँ पे बोन मील का इस्तेमाल किया है, लगभग एक से डेढ़ चम्मच बोन मील जैसे पौधे की ग्रोथ है उस हिसाब से आप इस्तेमाल कर सकते हैं। फिर मैंने एक चम्मच जाइम लिया है, तो जाइम भी काफी अच्छी खाद होती है। और हाँ, ये सभी खाद जितनी भी मैंने रोज के प्लांट में दी है ये सब ऑर्गेनिक हैं और इससे प्लांट में कोई भी नुकसान नहीं पहुंचेगा। उसके बाद मैंने यहाँ पे लगभग एक चम्मच ही राख ली है, ये लकड़ी की राख है और ये प्लांट में फंगस को दूर करेगा, साथ ही साथ जो कलियां होती हैं उनको भी बढ़ाएगा, क्योंकि इसमें पोटेशियम पाया जाता है तो इससे कलियां काफी ज्यादा मात्रा में मिलती हैं। अब इन सभी खाद को पहले मिट्टी में अच्छे से मिक्स कर लीजिए और उसके बाद जो स्टेम के नजदीक हमने मिट्टी की थी उसको वापस से फैला दीजिए, तो इससे हमारी खाद सारी कवर हो जाएगी। तो मैंने अपने सभी प्लांट्स में ये खाद दी है। इस खाद को आप एक महीने में एक बार दे सकते हैं। बस जो हमने लकड़ी की राख डाली है उसे आप दो से तीन महीने में एक बार दें, बाकी सभी खाद को आप हर महीने रिपीट कर सकते हैं। फिर जैसे जैसे सर्दी का मौसम आएगा कौन सी खाद देनी है उससे संबंधित वीडियो भी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी, क्योंकि गुलाब के पौधे में फंगस की प्रॉब्लम बहुत होती है, तो पंद्रह दिन में एक बार एक अच्छा फंगिसाइड घोल के पानी में जरूर।